तथर्चार है हमें हमारे नाम से संबूतित किया वो भी सब के समक्ष यह वनुन माला के साथ साथ धनी मनी का दिमाग भी साथ में आस्मान पर प्रहमन कर रहा है यदि आज हमारे समक्षा आ गए तो हमें गए जब आपके दग्धा मां गुरू था ये सब खाने को नहीं देता था लेकिन हमें दिखा दिखा के सब कुछ चट कर जाता था रत्यवचन जब से गुरू बदला है हमारे तो बाग गई बदल गए तहीं का है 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 अधा आनंद आ रहा है ना अटी आडंड गरम अनंड और पकवान चाहिए हां इंतों गर्मा गरमी लाना शीक रही लाई है इंतजार है तो संदे है घर्मा गरम ही मिलेंगे हाँ है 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 यह जो तो अधा अधा पसली गरम हुई जो और गरम करें दूष्टो वापियो दुरहचारियों जिस थाली में खाते हो उसी थाली में च्छेद करते हो अरे हम तो जम गए, हमारा पैर्ट उन्हे उत्हाँ आली है, अमरी जोती किछ लही यह, यह क्षेज लह पो हुआ हना जोड़ा है यह क्षब के नहीं जोती नहीं, भुती? प्रतिष्था को गिस गिस कर धोड़ाना उसका क्या प्रभू हो तो प्रभू क्या प्रभू हम तो अज्ञानी तथाचार्य हैं वहां दर्बार में सब के समक्ष हमारा नाम लेकर सम्भोदेत कर रही थी तथाचार्य नाम शिफ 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 ऐसा पाप करने का तो हम वामाचारे जी ले रहे थे फिर भाई, फिर भाई ये दोनों तुमी तो हो स्वामी हम तो आपके धरफपत्नी वरुनमाला है और आप जिनकी बात करें है तो तो हमारा दूसरा रूप है आपको जो भी समझतिया वामाचारे जी स्वा आप उनी की समक्षित कीजी का पागल हो जाएंगे, पागल हो जाएंगे बुद्धि प्रेश्ट हो जाएगी हमारी अचाही बात बताईए ये वामाचारे नामक पुरानी का भूत कहां से आपकी दुरबल बुद्धि पर आकर्मन कर गया स्वामी, आप तो राच-काच के कारे कलापों में मगने रहते थे तो? तो हम भी ग्रह कारे समाब थोने के पश्चाज प्रती दिन आपकी वाच्णाले में जाकर पुस्तकों का पाठन करते थे वो भी आपका नाम जबते जबते ये का मवस्या की रात्री आप मंत्र साधना के लिए बाहर गये थे वाच्णाले में हमें कोने में पड़े हुई वास्तवशास्त्र की बुस्तिका मिली स्वामी उसका अध्यान करते करते हैं मितना लीन हो गया कि हमें तो आपनाई स्वभी ना रही और हमारी आखे बंद हो गई और फिर ग्यान का प्रकाश फूट पड़ा स्वामी जब हम अपने दिल सुखे उटे तो आपके नाम के जब फल अनुसार हमको वास्तु का ग्यान ख्राफ्त हो चुका था अथा तो आपने अपने इस ग्यान के बारे में हमें क्यों नहीं बता है शंबू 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 आप जैसे महा ग्यानी और महा पुरुष के आगे अगे अगर हम अपने ग्यान की बात करते तो वह तो वैसे ही होता ना जैसे सूरज के आगे दिया दिखाना सुर्च कहीं स्वामी तो हम डर गए थे इसलिए हमने आपसे इतनी बड़ी बात चुपाई फिर हम महारानी चिन्या देवी से मिलने के लिए अंदर में है निगर और फिर तब गुरुमाता आप जानते हैं साथ दिन हो गए महाराज हमारे कक्ष में नहीं आये हैं उस तिरुमलंब के साथ ही अपना समय बेतीत करते हैं और उधर कड़वे करेले के खीर भी खाते हैं पर तो यहां नहीं आते पर अचानत जहलत है हमारे अंदर भास्व ग्राजन के गमले में ज्ञान कांक और फूट पड़ा और हमने महरानी चिंदा देवी को पाय बताया क्या हूं पाय? अप पाय? महरानी हमारे अंदर से एक थोनी आई गी अर हमें फूर्ण बिश्वास है कि उससे आपकी समस्या क का निदान अवश्य होगा निविलम बताये गुरु माता आप बिना समय गवाई हुए अपनी इसकक्ष में दो हंसों के जोड़े का एक मन्मोहब चित्र लगवाई है इससे आपके और माहराज के रिष्टे प्रवल होंगे और वो आप से अधिक प्रीम करने लगेंगे अधि दन्य है आप गुरु माता जब से हमने कक्ष में दो हंसों के जोड़ों की दस्वीर लगाई है तब से सांच चलते हैं महाराज हमारे कक्ष में आ जाते है यह तो चमतकार हो क्यो गुरु माता अब फिर उसी दिन महाराणी ने हमसे अनरोग किया कि हम अपने वास्तु ग्या कि प्रकाष से पूरे राज समराचिन में प्रकाष पहलाए तिकाष अरण तो यह वामाचारे है आप के भीतर कहां से आते हैं तरपर से स्वामी जब इस सब हुआ तब हमें इस चीज का ग्यात हुआ कि हमारे अंदर भी कोई और है वाह वरुनमाला वाह बहुत अच्छे यह तो बहुत जनहित का कारे कर रही है करते रही है आपके इस कारे से हमारा सर गर्व से उंचा होगा स्वामी आप में शमा कर दिया अवश्य अवश्य प्री आप इस शुब कारिया में लगी रही है जो आग्या प्रभू हम आप कहीं संदेश्वामा चाहरे तक पहुंचा देंगे इस कप्टी बड्रे तो पलक जपते गरगर की तरह रहा रही है जही का इस गुर्व के मन में कुछ ना कुछ तो ऐसा सूज गया है जाट गुर्मा पड़ा प्रचा आप वाह वाह महकार वाह हम इस वामा चारे नामक अपसर का पूरा राब उठाका इस वरुनमाला नामक कांटे को अपने जीवन से निकाल फैंगे हम महराज के सामने ये प्रमानित करतेंगे वाह माचारे बनकर पाखंड कर रही है और महराज को ही ठग रही बस महराज वरुनमाला को अजीवन काल के लिए काल कोट भी में डाल देंगे और हम वरुन माला से सदयव के लिए मुक्ति पालेंगे और उसके बश्चा हम अपने प्रेम के मार्ग पर प्रशस्त हो जाएगे सोदा मिनी तेरे ड्वार खड़ा है जोगी जो है तेरा प्रेम रोगी हरी आपके मुक्त पर ये तेज कैसा आँ देखो तो धर्म पत्नी हो तो ऐसी कैसे पहचान लिया मुझे ब्रह्म ज्यान हुआ है शार्दा ये उसी का तेज है साच क्या साच मेरे मुक्त लगी हुए मिट्टी तुम्हें तेज प्रतित होती है वामाचार्य जी ने कहा है सोच हमेशा सकारात्मक होनी चाहिए नकारात्मक नहीं अगर सोच सकारात्मक हो तो पूरा ब्रह्मान नकारात्मक सोच को सकारात्मक बना देता है वह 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 बहुत अच्छे बहुत अच्छे आज से हम आपको चतुर महाग्यानी और रूपवान कहेंगे कहने से क्या होता है वो तो मैं हुई हाँ वो तो है पर कहने में क्या समस्या है जे गुरु माता वामाचार्य की यह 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 वामाचार्य ये वामाचारे की बात सुनकर सारे नगरवासी अपना घर तुड़वा रहे हैं उसी से उड़ने वाली मिट्टी मेरे मुख पर लगी है ये तो बहुत शुब समाचार है मेरे मुख पर लगी होई मिट्टी तो महरे लिए शुब समाचार है नहीं-डहीं, राज्य के सभी लोग बामाचारे के बात बात बान रहे हैं, ये शुब्स बामाचार है, देखना पूरे राज्य का उधार हो जाएगा उठालो अहाँ, पता है, लोटा उठा कर मुख धोने ही जा रहा हूँ नहीं, लोटा नहीं, गुरु माता वामाचारे के बास्तु ग्यान का लाब उठा लो, जीवन सफल हो जाएगा अच्छा, जाएए नहा लीजे, हम आपको प्रसंद करने का उपाय लाते हैं जार्दा, तुम बस इस वामाचारे का भूठ अपने मस्तिश्क से उतार दो, मैं स्वयम प्रसंद हो जाओंगा, सच्ची यह क्या निया स्वांग है, यह वामाचारे का कोई सुधाव है जाओ जाओ, जाके विश्याम करो, ब्रह्मु मूरत पर हमें ताल पर जाना है ना, जल लाने के लिए आजाओ हाँ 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 कर जाओी हाँ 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 хिषा जाओ मूरत जाओ जाओ हाँ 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 हाँ, जाओ ह।्छयाम कि हाँ हाँ है तुसी ने बिष्ण दोना सुन्दर अधी सुन्दर शार्दे अनायास ही तुम बहुत सुन्दर प्रतीत हो रही हो अनायास मतला हम सुन्दर नहीं है नहीं, नहीं अनायास ही मूँ से अनायास निकल गया तुमको बहुत संदर हो क्या देख रहे हैं स्वामी तुम्हारी मूरख था अर्धात तुम्हारी संदर था तुम्हारी सुन्दर्ता तो दिन बदिन निखरती जा रही है, वरुनी. पुन्हा, पुन्हा कहिए स्वामी, हमें अपने कानों पर विश्वास नहीं हो रहा है. वरुनी, तुम्हें तो ईश्वर ने धैरेय पूडवक बनाया है. तुम्हारी रचना तो बहुत धैरे के साथ किया इश्वर ने, वरुनी. इतना सच, कहीं हम मूर्चे तो हो जाए स्वामी. मूर्चा तो कहीं हमें ना आ जाए तुम्हारा यह रूप देख कर. वा, क्या रूप है, क्या सुंदरता है. रूप का भंडार हो तुम मेरी प्रिये, वरुप. वरुप, यह संगीत सुनाई दे रहा है तुम्हारा सुले ताल, संगीत वाद दियंतर, सब आपी है स्वामी, सब आपी है. दे डे डेना कि क्षुच्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्… दे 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 ना बन्हें, जा करने करते हैं जा करते हैं कर दे दिए पर बन को 할 के दो आब भाटे हैं देरेला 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 ए देरेला तातया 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 कुच्चू कुचू? के लिए के लिए के लिए मारा कि ऐव भाकिल मेरे निकट रहो शार्दा, उससे दूर मत जा, यह मेरे जीवन के सबसे सुखात ख्षण है गुरू माता वामाचारे ने जो जड़ी बुपी दे थी उसी का असर है मत आओ, प्रसन ना की भावना में विचर ने दूँ सुप्राबाद, सुप्राबाद जारो, जारो त्थू, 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 त्थू स्वामी, स्वामी, क्या हो स्वामी? अब वो, इतना मधुरस्वपन देखने के बश्चात, ऐसे भ्यानक चेहरे देखके भाईबित हो गए हम ए मनी, इस बुद्धी को कलगात को तो अपना मो की तब भयंकर नहीं लगा आश्चरिये की बात है नहीं? अब ताल से जल ली आए? ताल से जल? हाँ? हाँ? वो तो हम ब्रम मुरत में ले आए थे? हमने तो जल डाल भी दिया? गुदू माता, जूत बोलें तारा मुरत प्रात काल से ही मट्टे की निकट सो रही है हमारे गरोजी वरुन माला? वरुन माला तुम टेवा की रही हो? आपको अपने जीवन की तो चिंटा नहीं है कमसि कम हमारे सो हाथ का अफ़ाय की जार कीजिए सोचिये हम लिद्वा के बेज में कितने कापतह के लिए अमें कुछ नहीं होगा नहीं सौमी तुरू माता वामा चाहरे का कतन कभी अर्सक्ति नहीं होता है तो नहीं एक और उपाए बताया है एक और उपाए जी हाँ तो वो उपाए कर लेके उकम से कम ब्रह्म उमूरत में ताल पर जाने से तो बच जाएंगे न नहीं सोमी ताल पर जाना ही होगा पर अब आपको प्रति दिन प्रह्म मूरत में एक नहीं तीन मटके जलाना होगा अच्छ तीन मटके? जी हाथ तो हमारे दो हैं तीन मटके कैसे लाएंगे? आपका ये शीश अदा गुरू जी और आप दो गुरू जी इस पूरे वीजे नगर का भार अपने शीश पर उठाए फिर रहें एक मटका नहीं उठा सकते गुरू जी है? मूर का गुरू माता हम इनकी तरफ से आपको वचन देते हैं कि ब्रह्मवेला में सुभे चार बजे ये ताल तक जाएंगे यदि चार कोष चल कर और ताल में उतर के शीश जल के चार मटके अपने शीश पर उठा कर हमारे गुरू जी लेकर आएंगे हाँ हाँ तीन हाँ तीन मटके लाएंगे बस देखा, गुरु माता, तीन मटके लानेक ले तेजार हो गए इश्वर से दोनों को दीर गाई हुदे, जिसके तुम जैसे शिच्चु हो, उस दुरू पर कभी संकट नहीं आ सकता ये, वामाचारे नामक प्राणी से शिगर अपिशिगर करा पाना होता अन्य था मा, गुरु माता, वामाचारे बहुत चमतकारी है, उनके आने से पूरे विजन लगर का उतार हो लिया है हाँ मा, हम भी चाहते हैं कि वो हमारे घर है, इसलिए हमने उन्हें लियोता दे दिया है हे बंदू, इतना चिंतित क्यो है रामा? मैं ये सोच रहा हूँ बंदू, कि वामाचारे घर से दूर है, तो मेरी ये दुरगती है, जब वो घर के अंदर आ जाएगी तो क्या फरी नाम होगा? वही, जो माहराज का हुआ है हे मा, अपने इस भक्त को किस विपत्ती में भसा दिया? अब वामाचारे नाम के इस सांधी से पेले महाजाज को बचाओं ये अपने घर को अच्छा करना यदी पहले से ग्यात हुता तो भमन कुंड के निकट बनवाती परम ग्यानी इता था चारे इस्त्रियों की फांती मट के उठा रहे है एश्वर, पुराते काल फिर मट के उठाने पड़ेंगे जीना दूबर कर दिया इस्त्रियोंने आड़े लग में एक पुरा कर जा। खाँ तपना ले ज्याला यलला नणनननन तथू तथू ते थूप ते थूप ते थूप ते थूप पंडित रामाकिष्णा हम तो आपसे ख्षमयाशना करवाना चाहते थे परन्तु अब अपनी हाजी ना रोख पाने के कारण हम ख्षमाप्रार्थी थे तुम्हारा थूप बैट्रे का स्थान भी उल्टा हो गया अचारे वहाँ देखिए आप भी उल्टे ही बैठेंगे है यह क्या है हम परंगुरू तथाचारे भी उल्टा बैठेंगे यह वो क्या रहा है पंडत्रामकृष्णा प्रणाम मंतिवर प्रणाम वास्तु विद्वामाचारे जी के नए निर्देश है महारानी चिन्ना देवी ने इनका पालन करने का आदेश दिया है जानको मंतिवर ऐसे वारतालाब कैसे संभव होगी अब यही विजा तो हम भी कर रहे हैं एक काम करते हैं हम अपने अपने स्थान पर बैठते हैं बात करने से पूर्व मैं तालीब हो जाऊंगा तर पस्चात आप पूर कर देखिएगा आचार आप बाईं तरफ क्यों देख रहे हैं मैं तो दाईं तरफ हूँ ना आचार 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 जिस दिशा से द्वनी आए ना आप उस तरफ देखिए यदि बाईं दिशा से द्वनी आए तो बाईं तरफ देखिए और यदि दाईनी दिशा से द्वनी आए तो दाईं तरफ देखिए ठीक है उचित है उचित है पंदित रामा कृष्णा ये क्या उपास है आप दोनों दिशाओं में दिखाई नहीं दे रहे हैं पिताली की बजाए गुरुवर पंदित रामा कृष्णा आप यहां हमारे समक्ष आई है जी महाराज आ रहे हैं आप दोनों जी जी महाराज महाराज इस्ति बहुत गंभीर है बहुत हमारी पत्नी विक्षिप्ट हो गई हमें ग्यात नहीं होता कब वरुंबाला है कब वाम अचारे है आपने देखी हमारी भाव भंगी माए जब हम अपने स्तान पर बैठे होते हैं कितनी विक्षिस्तिती हो गई है हमारी कैसे देख पाते गुरुवर आपकी भाव भंगी माए हमारा सिंगा सन तो उल्टा के आउवा है आपकी धरम पत्नीन माराज इस समस्य का समधान मैं अभी कर देता हूँ बस अभी आया यह समधान करेंगे हम राज पुरुईत तथा चारे वामाचारे को नहीं संभाल पाए अब यह संभालेंगे हुआ हुआ है माराज इन धर्पड़ों में आप सबकी प्रतिविम देखकर वार्तालाब कर सकते हैं अब यह देखिए पंडित रामा किष्णा की बुद्धी मता यह ऐसे करेंगे समस्या का समाधान पंडित रामा कृष्णा यह समस्या का समाधान नहीं है विकल्प मात्र है विकल्प हमें संपूर्ण समाधान चाहिए गुरुवर जी आपने अपनी धरम पत्नी गुरु माता से बात की है महराज समझाने की सारी सिमाए लांग चुके हैं हम राज पुरुवित अथाचारे के लिए राज्यर से अधिक महत्र पूरुन और कुछ नहीं हो हमारी धरम पत्नी हमारे जीवन का आक्टोट हिस्सा है प्रन्तों हमारे द्यक्तिगल समन हमें हमारा कर्टब यह दिबाने से नहीं रोक बलिदान देने का समय आजкийा है महराज आगया है समय बलिदान देने का यह अप क्या गयर है आजाने महराज यह बरुमारा आठात पामाचारे का स्वत्र रहना अजरी के शुब्राइब प्याक करने के लिए तयार है महराज अपने हिर्दे पर पत्थर रखकर हमने आपसे ये निवेदें प्रिया हमाराच दुरुवर हम आपकी भावनाओं की प्रशंसा करते हैं परन्तु ये संभव नहीं है वो गुरु माता है हमारी और फिर किस अपराद में उन्हें कारावास में डालने वो राज कार्या में अवरोद उत्पन करने के प्राद में परन्तु वामाचारे के तो केवल निर्देश है आदेश तो महारानी चिन्ना देवी के है न महाराज की जय हो शुब समाचार है महाराज इस वर्ष हमारे राज्य में अत्यंत धान उत्पन हुआ है अता हमारे किसान अत्यंत प्रसन है और तो और महाराज हमारे पडोसी देश के राजा जो हमसे द्वेश रखते थे किसी कारण अस्वस्थ हो गए है अब वो उस थिति में नहीं के वो हम पर किसी भी तरह का प्रहार या आकरमन कर सके। और भी शुपसमाचारे महराज, जैसे आज हमारे राजकोश में... तोड़ देना चाहिए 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 तोड़ देना च महराज का राज संगासन उल्टा करने का परिनाम है पंडित रामकृष्ण आपको ग्यात होगा कि जिस विशे में क्यारना हो उसमें हस्तक्षेप नहीं करना चाहिए और आप राजपुरोहित तताचारे जी हमें पूर विश्वास है कि आपको हुमारे बास्तो शासर के चमतकार ने स्तब्द कर दिया हुए हमें आशा है कि आप हमारे कारे में बाधा उत्पन्न नहीं करेंगे महराज आप से निवेदन है कि आप हमें हमारी दक्षिना प्रदान करें मंत्रिवर गुरुवाता वामाचारे को उनकी दक्षिना दे दी जाए जी माराज जी माराज भूमा चारीएगी जी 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 जऑ। वोमा चारिएगी, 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 वोमा चारिएगी जाहिए बदल देना चाहिए बदल देना चाहिए ऐसा की धोराए कि हमारा सिंधासं कभी सिधा नहीं होगा वाह वाह इतने सारे उपहार लगता है राज्ये में हमारे भक्तों की फील्ड बन गई है नहीं गुरुजी यह सारे उपहार गुरु माता वामाचारी के लिए है विजय नगर की जनता वामाचारीय की भक्त है अच्छा इस तो चमादकार हो गया जिसे हमने श्राप समझा वो तो बर्दान निकली धन्ने महान है आप हमें ख्रमा कर दीची स्वामी यह आप क्या कर रहे हैं शिप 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 हम आपकी धरम पत्नी हैं स्वामी इस तरह से लत्मस्ता कुकर क्यों हमको पाप का भागीतार बना रहे हैं स्वामी यह उपहार दर्शाते हैं की राज्जे में आपका कितना प्रताप है यह उपहार शामी यह उपहार हमारे लिए słu नहीं है यह जर्थ महान है तो महानों के भी महान है हमें उनकी वाश्टु शास्त्र पर बूरण विश्वास है अब जरह उनसे हमारे बारे में वारता कीजिए ना ताकि हमें भी वाश्टु शास्त्र का कुछ लाभ हो जाए स्वामी ये कारेता उनचार प्रधण कर चिके हैं अच्या क्या झिया निर्देश है उनका हमारे लिए स्वामी उनका निर्टेश है कि आपको घर के बार सबसे उंचे ब्रक्षपर के स्री रंका द्वज लेहराना है इससे आपकी कीर्थी का द्वज रोधी चाओं में लेहराएगा धन्य है मामाचारे जी अम अभी अभी सेव को कहकर द्वज लेहराने का आदेख देते नहीं नि श्वामी ये काम स्वामाचा可 brain आपको करना है हमें करना यां इस सबसे उंचे ब्रक्षपर चड़कर , सबसे उंचे प्रक्षपर चड़कर , Sem agree श्वामी और इसकारे में आपकी सहायता कामचारे के शेष धना चारे यर मनाचारे करेंगे ही ही जा ही वाम अचारिय जी को हमारी तरफ से धन्यवाद कहीएगा अश्य जवामी, अश्य जलिमानी, जी कुरोजी, ढूंड़ों की सबसे उंचावरेक्ष, आँ कुरोजी ये रहा कुरोजी, ये रहा, ये रहा सबसे उंचावरेक्ष, आयवरक्ष, जन्यमानी, अटगई? क्या आटगए, गुरोजी? गुर्दन अटगई? अच्छा, परण तु आम उसपर चड़ेंगे क्या से? अरे, गुरोजी, भगवान का नाम लेके चड़ जाएए लगाव, सिड़ी! और उपाव घबराईए मत बिली चड़ जाएए सीनी पकड़े गुरुजी हाँ नहीं हम महा प्रोहित्थ अचारे हैं कोई अवश्कता नहीं दोज लाओ दोज लाओ ये लिजे गुरुजी ये हुख लाओ किया देखो है आ आ आम देखना है जब तक बड्द दा निची है तोड लेते हैं उचित विचार ुचल द्रम्हाइए चल द्रम्हाँ रखपणउ अरे ढिए धार गड़िए माथु खुछनु उनिवा गुम्रुद भाइअ पुछां। अर्य धनी-मणी अर्युपाँ पुछां। शीरही रखुछां। ऐ धनी उट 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 उस उस आर्युपाँ। अर्य गुरुजी कॉछां। अर्य मुल्कों उतरेंगे कैसे। अब वो भाग हमारे, आये आये पधारी, स्वागतम, सू स्वागतम लो, कुलाडी पैर पर नहीं गिरी, तो पैर ही कुलाडी पर मार लिया, आ गया संखर गर में हम, उतारो, और आरती उतारो, जीवन में पहली बार किसी को घर में समस्या का स्वागत करते वे देख रहा हूँ उठा लो, अरे वाग, अम्मा, इतनी बुद्धी मानी, हमने तो कहा भी ने, क्या उठाना है, फिर भी उनने उठा लिया, वाग, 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 अम्मा कह रही है, अपने पुन्य प्रताप से, हमारे सारे विगन हर लो, हमारे घर में सुक और समृद्धी बने रहे, इसका कोई उपाई बता ही? जे आई शिवशंकर इसका में काच्च दो शे काच्च खटाना होगा सुना, अमा अपनी लाठी नदी में प्रवाहित कर दो मात्री ये डंडा नहीं इस घर से समभस्त काच्च की बस्तों का त्याग करना होगा यह क्या कह रही है? इस घर में सभी बस्तों काच्च की है द्वार, खिड़किया, मेज, सहिया, सबकुछ इन सबका त्याग कर देंगे तो इस घर में बचेगा क्या? यदि ये सब रात वो भी कुछ नहीं बचेगा पंडित रामा कृष्ण कि धन, वैभव, मान, मर्याधा, यश कुछ भी नहीं बचेगा उपाई बताना हमारा धर्म था उसका अनसरन करना न करना आपका व्यक्तिकत निर्ण है शेशिपशंकर शेशिपशंकर हमें घर की सारी काष्ट की वस्तूओं को त्याग ना होगा लो, हो गया कल्यान अम्मा, आपको अपनी लाठी त्याग नहीं होगी अम्मा, आप अपनी लाठी नहींत्यागीगे अम्मा, पर अगर घर में कार्श की वस्तूर रहेगी तो अव नती पर अम्मा, आपको अपनी लाठी त्याग नहीं होगी, तो फिर हम गुरुमाता के निर्देश का उलंगन करें, आप लाठी नहीं त्यागेंगे, रामा को मारेंगी कैसे, अम्मा, हम रामा को मार देगे, अपने चिम्टे से, आपको लाठी प्यारी है, आप लाठी नहीं त् हाँ अज लिए अजा ङागो आज अरे बत्याओ। अज़िए अरे अज़ियो कही अन्मा ृजा नहीं बोलूँगा, नहीं बोलूँगा वह मचार्य थे लेहो जरी बनी अरे बुद्धि ही नो हमें अमके पड़ ब्राम की तरह लेटगता छोड़ कर कहां चले गए थे? गुरू माता ने आवच्छा का रिज्या थे थे न, उनकी सेवाई तु गए थे हमें लीचे उतारो? अब ही लगाते हैं लगा देचे आये गुरू जी, लीचे पदारिये नहीं अरे कुछ ही नहीं होगा गुरू जी बस सीड़ी तक तो पूचना है आसाम कारी है गुरू जी, जुआज़ तो गिर गया अरे तुम्हें जुआज़की पढ़ी है यह हमारे जीवाई से कट में है हमें नीचे आमाने अरे लगा जी गुरू जी थोड़ा सा नीचे पैर रखिये और दाएं रखिये पैर हाते लगाओ शुरी लगाओ शुरी तो दाएं नहीं मनी, बाएं रखिये गुरू जी अरे बाएं नहीं गुरू जी दाएं दाएं नहीं बाएं अरे क्या दाएं बाएं दाएं लगा रखिया है तुम हमारी साहता कर रहे हो यह हमारा संकर बढ़ा रहे हो गुरुजी, हम इस संकर से आपकी रक्षा नहीं कर सकते हैं हम महाराज को सूचना देती हैं इस संकर से वही आपकी सुरक्षा करेंगे अरे, रुको, रुको महाराज को सूचित मत करो महाराज को क्या कहेंगे क्या हम वर्ष पर क्यों चड़े थे धनी मने शुब समाचार है माराज हमारे पडोसी राज्य ने हमारा संधी प्रस्ताव स्विकार कर लिया है राज्य विरोधी तत्वों का दमन कर दिया है इस दिपावली के उपलक्ष में मंत्री चांद हो जाईए हमें और शुब समाचार नहीं सुनने हैं हमारे लिए तो शुब समाचार भई होगा कि गुरुवर ने वामाचारियों को नियंत्रण में कर लिया है कि गुरुवर आये नहीं महाराज हम हम अभी पता करते हैं महाराज कोई लाब नहीं होगा हमने गुरुवर को दो दिवस का समय दिया था उसमें से एक दिवस व्यतीत खोट अब हमें लगता है कि गुरुवर के बश में यह कार्य नहीं ए रामा टैयार हो जा कि ये बुचाल अब तीरी हो रहाएगा पंडित रामक्रिष्णा महाराज इस कार्य को आप संपन्य करेंगे इस समस्या का समाधान आप निखालेंगे तुम महाराज मैं अन्यताद डंड के लिए तयार रहना जी तुम तु कह रहे थी कि वामा जी के कारण अब निखालेंगे बढ़ गई कीर्थी ऐसे बनी हमारी कीर्थी आज आप ताल से जल नहीं लाए ना स्वामी यह उसे के परिणाम सरूप आपका मूँ कैसे वानर की तरह लाल हो गया है अब तो बहा है कि कहीं आपने वामा चारण जी की बताय उपाय नहीं कि तो कहीं आप पूरे के पूरे वानर महीं ना परिवर्थेत हो जाए हम तो उपाय करने गए थे तो क्या आपने द्वज लगाया? हाँ लगाया गिर गे यह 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 उपाहर कहा गए? उपाहर? वो तो सब हमने दान में दे दिये स्वामी हम पंडित हैं हम दान लेते हैं, देते नहीं है वो सारी उपाहर तो वामाचारी जी के थे न? वामाचारे भी तो तुम हो नहीं स्वामी, हम तो मातर आपकी पत्नी है और हमें पूर्ण तरह से ग्यात है कि आपको धन संपत्ति से कितनी क्रड़ा है इसलिए हमने सभी उपाहर दरित्रों में बटवा दिये खाराई लक्षमी का को ऐसे अपमान करता है मामी जीवन अद्टन कष्ट दैक हो गया है महाराज कोई भी कार्या सौप देते हैं अब दरबार में महाराज को संभलों या घरबार यहां अम्म और शार्दा ए बंदू बंदू यहां तो सब शानत है दोनों में मित्रता भी हो गई तो चिन्तिक क्यों है तू क्या चाहता है घर में द्वान चलता रहे सुनिये अम्मा ने कितनी अच्छी बात कही अम्मा ने कुछ कहा अरे अम्मा ने संकेत दिया पर हम उनके संकेत समझते है न हां घोर आश्चर घर में सभी काष्ट की वस्तुएं है यह चमतकार हुआ कैसे अम्मा ने युक्ति निकाली है कैसे युक्ति अम्मा ने घर की सारी काश्ट की वस्तूओं में एक एक कील ठोगती है अब घर की सारी वस्तूओं काश्ट एवं लोहे की मिश्रधातों की हो गई है अब लाथी भी रहेगी और घर में वृत्ती भी आएगी अम्मा चलो, खाला मनाते हैं रामा, तेरे मस्तिश्क में क्या विचार चल रहा है? यही कि वामाचारे के निर्देशों का तोड अम्मा के पास है हीरे को हीरा ही काठता है अर्थात? अर्थात ये कि वामाचारे को अब अम्माचारे परास्त करेंगे अम्मा अर्थातना अले? अम्मा, ओम्मा, अम्मा उठो ना अचनि पढ़िए आजनी मुझे कुछ कहा उँटो तो आप अम्मा के कक्ष में क्या कर रहे हैं? जून के विश्राम में विंग्ड डाल रहे हैं एक अत्यान्त ही महत्वपून बात है इथी कौन सी महत्वपून बात है? अता है, में घोर निद्रा में था पिताजी सुआम आय थे मेरे सौपन में किसके पिताजी? अले, मेरे पिताजी, और किसके पिताजी? तुम्हारे पती देव अमा हाँ, क्या कह रहे थे? कह रहे थे बड़ा निराज किया तुमने उन्हें जीवन नर्ग कर दिया एं उनका बड़े दुखी हैं विचारे क्या? क्यो? मेरे थे, तुमने अपने जीवन में कुछ किया ही नहीं, पूरा जीवन योहीं व्यर्थ कर दिया पर इन्होंने तो मौन्वरत रखा है, जाप करती है, पूजा पाट करती है, और क्या करे? मा, कभी-कभी जो दिखाई देता है, वो सही लगता है, परन्तु हो सकता है, जो सही लगे, वो सही ना हो अरे, मा, तुम नहीं जानती, कि कितनी प्रतिभा है तुमने इन्ने प्रतिभा है? हाँ शार्दा ऐसा पिता जी कह रहे थे कि अब समय आ गया है कि तुम स्वयम को अपनी प्रतिभा को पहचानों अरे वो तो ये भी कह रहे थे कि तुम अस्यंत ग्यानी हो जब पिता जी जीवित थे तब तो कहते थे कि इनसे बड़ा अज्यानी और कोई नहीं है अरे वो तो उनका प्रेम था ना तुम्हारे प्रति अब तुम्ही बताओ कोई भी पती अपनी पत्नी की खुले तरीके से प्रशंसा करता है भला तो पिर एक स्वर्गवासी पती ने अपनी पत्नी की प्रशंसा की वो भी स्वापन में तुमने भी क्या कहा स्वर्गवासी त कि तुम तो ग्यान का भंडार हो हाँ वो ये भी कहा रहे थी कि विजय नगर आना मेरी नहीं तुम्हारी नियती है तुम अपने साथ-साथ हमारा संपूर्ण विजय नगर सामराज्य का और यहां के नागरिकों का भला करने की छमदा रखती हो मुझ में ऐसा कौन सा गुन है जो मुझे ही नहीं पता अब तो मुझे भी नहीं पता और कुछ तो होगा तुम्हे महाभारत का भ्यान है तुम रामायन का अध्यान करती हो संपूर्ण घीता पाट भी करती हो मुझे तो लामा को कुए प्लपंच लगल है शड़ेंत्र की गंद आ रही है, इधर हाँ गंद तेरे मस्तिश्क से आ रही है और तुछ से भी पता नहीं कितने दिरों से स्नान भी नहीं क्या है देखो अम्मा, यदि तुम्हें मुझे पर विश्वास ना हो ना तो चल कर स्वयम पिता जी से पूछ लो अम्मा अभी स्वर्ग नहीं जाना चाते, अभी बहुत सारे बाकी है अम्मा को अपने पूते-पूतियों का मुख बेखना है न तो मुझे जीते जीमाना चाते हो अजे मैं यह कह रहा हूँ कि स्वयम चल कर पिता जी के चीप्न के सामने ऐसे आमने सामने पूछ लो प्राम पिताजी, बताए इन्हें, बताए कि आप मेरे सुपन में आये थी, उसे प्रमान मांग रहे हैं, ठीक है, तो अब इस बात का प्रमान आप ही दीजिए, दीजिए इन्हें ठीवाद वरुन दीटा देखा, अब इस पिताजी ने अपने नेतर जपकाई, देखा तभी जपकाई, मैंने तो नहीं देता अरे तुझे कैसे दिखाई देगा, तु तो आधी निद्रा में चल रहा है, तुझे तो इनकी मुस्कान भी नहीं दिखाई दी होगी हमने भी नहीं देखी कोई बात नहीं, पर अंतु नेतर जपकते वे तो देखा ना नहीं, आपने देखा, मैं रेप, तुम लोग क्या कर रहे हो, ध्यान से देखो पिताजी को, ध्यान से देखो इस चित्र को, अपना ध्यान केंद्रित करो पिताजी, बोले, यहीं समय है, यहीं सब आपकी प्रतिक्षा करनाया है, कि आप कुछ बոलेंगे और अत्मी बात का प्रमान देंगे अब मेरी लाज आपके हाथ में है पिताजी बोलिए अब तो आपको ही कुछ बोलना होगा अन्यथा इनके समक्ष मैं जूता प्रमानित हो जाऊँगा अच्छा कोई संकेत ही दीजिए दीजिए कोई संकेत पिताजी पित ते नाले देखा पिताजी ने पुष्प गिराकर स्वेम हमें संकेत दिया धन्यवाद पिताजी धन्यवाद पुष्प गिराकर आदर्ण ये पिताजी क्या कहला जाते है हाँ पिताजी ने पुष्प गिराकर कोई ना कोई संकेत तो दिया है क्या संकेत दिया होगा क्या संकेत दिया होगा अरे यह क्या है चार प्रहर में वास्तु शास्त्र सीखिए परंतु यह पुस्तक यहाँ कैसे आई शार्दा क्या तुम ने यह पुस्तक यहां रखी नहीं तू गुडपित ने तू तो रहने ही दे , तेरी तो पुस्तकों से दूर-दूर कोई समर्द नहीं है अम्मा , क्या तुम नहीं यह फुस्तक रखी ? यह वे फी फुस्तक , हाँ अर्थात , यह फुस्तक स्वय्म P Health नहीं आं रखी अम्मा , पsoftDo, चाहते हैं कि तुम वास्तु शास्त्र का अध्यान करो मैं? हाँ, तुम नहीं तो और कौन? मुझे हमेशा लगता था कि मेरे अंदर कोई ज्ञान चुपा है ए अम्मा, तुमने तो अपना मुल्यांकन कम किया है केवल ज्ञान नहीं, ज्ञान का भंडार हो तुम अब देखो, तुमने ही अपनी कास्ट की लाठी में लोहे की कील्ट होकर इसे मिश्चित धातु बना दिया तो इससे तो ये सिद्ध होता है कि तुम में वास्तु शास्त्री बनने के सभी गुण है और इसी लिए तो पिताजी ने पुष्प गिरा कर मुझे ये संकेत दिया है मात्र चार प्रहर में वास्तु शास्त्री अम्मा, अथाट केवल एक दिन में हाँ, अम्मा कह रही है ये वास्तु शास्त्र का अध्ययन अवर्ष्य करेंगी हाँ कुंडपा तु द्वार पर जा और किसी को भीतर आने मत देना हम अब हम क्या करें हम आपको पंखे से हवा दे आपको पंखे से हवा दे हाँ अच्छे से धेन करना अम्मा वास्तु शास्त्री बनना है सब जोड़ो सब जोड़ो जोड़ना ही सार है जीवन का अधार है जोड़ने से परिवार है तभी सुखी संसार है जोड़ने से तोड़ है वास्तु शास्त्र का ने चोड़ है उम्मा जाया अम्मा चारीा खारीा कबसे प्रतीक्षा कर रहे हों, चलो ये घड़े उठाओ और घर के हर एक दिशा में रख दो क्यों? इन घड़ों में गंदा जल भरा है जिससे बातावरन शुद्ध हो जाएगी घर में खुशाली आजाएगी बातावरन प्रसेंड हो जाएगा तो ये घड़े दिखने में बड़े भारी लग रहे हैं मुझसे नहीं उठेंगे मौर्ख शब्ध हमारे भावना तो यहीं की है न? उठा लो अभी तो कहा मट्के बहुत भारी लग रहे है अधे पलके उठा लो और उठा कर देख लो अमा चारे के अंदर अमा ही है और उनके होथ में डंडा भी है अमा ने कहा? नहीं नहीं हमारा सुझाव है अनिथा अमा का डंडा कारे कराना जानती है हाँ हाँ नुक्चालावा बना बता तो कि घड़ा कैसे होता थे क्यों क्यावा मापलिस मैं उठा के दिठाता हूँ जाने दे लामा बहुत बले है तो यह प्यास तर ले लामा नहीं नहीं मुस्से नहीं होगा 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 यह अपने अपनी जान में पस क्या अपनी यूजना को अंतिम चरण पर ले जाना होगा यह तो अमा जीनाद उपर कर देंगी महला से तुरह भेट करनी होगी गरोर आप घूंगट ओड के क्यों खड़े हैं आपको लजजित होने की कोई आवशक्ता नहीं है हमें यादे की आपका मूँ वचितर रूप से लाल हुआ है हम लजजित नहीं है महराज वो तीविर प्रकाश से शुरकशा ही तु हमने अपने मूँ को ठका है क्या है न कि तीविर प्रकाश से कष्ट होता है हमें महराज की जय हो महराज, गुरु माता वामाचारिय जी के निर्देशों पर हमारे राज्य के अधिकतर लोग अपना घर द्वस्त कर रहे है कुछ कीजे महराज, हमारा विजय नगर तूट रहा है कुछ कीजे महराज, हमारा विजय नगर तूट रहा है गुरुवर, कुछ कीजिये गुरुवर, हम क्या करें महराज, हम तो स्यम को और अपने घर को द्वस्त होने से नहीं बचा सकते महराज की जय हो, कैसी जय हो पंडितरा मकरिना, गुरु माता वामाचार्या ने पुरे नगर में उत्पात मचा रखा है इस समस्या का कोई समाधान मिलेगा हमें, समाधान मिल गया है महराज परन्तु मैं जो कहूंगा आपको वैसा ही करना होगा, और आचारे आपको भी हाँ, हम इस विकार है, इस से पहले की वरुमाला नगर को ध्वस्त और हमें अस्त ब्यस्त कर दे, कोई को भाई बताईए, शिग जी पंडितरा मकरिश्णा, आप जो कहेंगे, जैसा कहेंगे, हम वैसा ही करेंगे, आप बस इस समस्या का समाधान मिलेगा, जी अब युक्ति तो बहुत अची है, महराज, महराज, अहो भाग्ये हमारे, आज आप हमारे कक्ष में कैसे पधारे, छोटी महराणी जी, जिसकी पतनी इतनी सुन्दर हो, उससे मिलना भला कौन नहीं चाहेगा, परन्तू, परंतू, परन्तू क्या महराज? परgeneration महरानी जी जब भी हम आपके कक्ष में आते हैं, तो पता नहीं क्यों, ऐसा प्रतित होता है, कि कोई अधृश्य शक्ति है, जो हमें महरानी चिन्ना देवी के कक्ष की और आकर्षित करती है, कुछ तो है, कुछ तो अवश् कि हम हंस की भांती वहां खीचे चले जाते हैं अभी इस इक्षान हमें आभास हो रहा है प्रतित हो रहा है कि हमें वहां जाना है चिन्ना देवी जी के पास महराज, आप हमारे रूप के प्रति आकर्शन बनाई रखिए। जी, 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 आ रहे हैं, चिन्ना देवी। रुख जाए महाराज। अब यहां हमारे बश्च में यह रुखना, आ रहे हैं, चिन्ना देवी। महाराज, बज जाए, रुख जाए। महराज वेवी तीर्थ क्या बात है कुछ विजलिक प्रतित हो रही है कोई समस्या है हम महराज के विशे में चिंति हैं अचारे वो हमारे कक्ष में कभी आते ही नहीं है और आते भी है तो हंस की भाती महाराने चिन्ना देवी के कक्ष में चले जाते हैं हन्सकी भांती अर्थात वास्तू वास्तू? जी यह सारा प्रपंच वो अमाचारे का है पर उसका तोड़ है हमारे पास यदि आप करने की इच्छुक हैं तो हम है, हम है आचारे आप बताएं क्या तोड़ है अमाचारे अमाचारे? ये कैसा नाम हुआ? पंडित रामाकिष्णा की अमा वास्तू का ज्यान प्राप्त करने के बश्चाद आचारे हो गई हैं अथा अमाचारे हो गई हैं अच्छा? जी छोटी महारानी इस वामाचारे नामक विश्च की एक ही काट है अमरे तुल्ले हैं अमाचारे परन्तों आचारे उन्होंने तो मौन व्रधारण किया है न वो हमारी सायता कैसे कर सकती है? मौन तो समस्त ब्राहमांड की ध्वनी होता है आपको तो उनसे ज्यान लेना है मौन ग्यान के आड़े नहीं आता है तो बताई आचारे हमें क्या करना चाहिए? आमंतरत कीजी अमाचारे को महल में आमंतरत कीजी आपकी सारी समस्याइं दूर कर देंगी आदर नहीं अमाचारे भगवान शिवापका कल्यार करें यह क्या है? जूला अच्छा? मुझे तो लगा नाओ है अरे वो तो मैं भी देख रहा हूं की जूला है परंतु यह हमारे शैन कक्ष में क्या कर रहा है? उठा लो क्या? जूला? अरे नहीं, जितने चाहे उतने प्रशन उठा लो अम्माचारे का आदेश है कि हम शैया पर नहीं, जूले पर ही सोएंगे अरे परंतु इसमें तो केवल एक ही व्यत्ती सो सकता है सुनो, तुम का सोगी? क्या है? वो हमें ग्यात नहीं, परंतु अम्माचारे का यही आदेश है अम्मा, हम जूले में क्यू सोएंगे? जूला केसे प्रिया होता है? बालको को? इसलिए अम्माचाहते हैं कि हम जूले पर सोएं पर अम्मा, हम दोनों बच्चे नहीं हैं, फिर हम जूले पर क्यू सोएंगे? अम्मा चाहती हैं कि शीग्री जूले पर बालक सोए अब कुछ भी नहीं समझते हैं नहीं नहीं समझता हूँ समझता हूँ उचित है परन्तु अम्मा कभी निद्रा में मगन होकर जूले से गिल गए तो गमेड टूट जाएगी लाज जर्बाल से सेवे का है कहलाता के अम्मा अचालिय को महारानी तिरुमा लंबा ने बुलाया शीख लए अपने कक्ष में लगता है मेरी योजना सही दिशा में जा रही है सुनकुन टपे तू सेवे को बोल की प्रस्थान करे मैं स्वै ममा चारे को लेकर महारानी तिरुमा लंबा की सेवा में अभी पस्थिध होता